अगर आपकी ultrasound report में लिखा है single viable embryo of about nine week zero day maturity, तो इसका मतलब क्या होता है? क्या सब कुछ नॉर्मल है और नाइन वीक में आपके बेबी का विकास कैसा हो रहा है? तो आइए जानते हैं इस वीडियो में। यूट्रस, यूट्रस में लिखा हुआ है एंटीवर्टेड ग्रेविड यूट्रस। इसका मतलब है कि यूट्रस आगे की ओर है, ग्रेविड यूट्रस। ग्रेविड यूट्रस का मतलब होता है कि यूट्रस में प्रेगनेंसी है, इसी कारण इसको ग्रेविड मतलब यूट्रस में बेबी पल रहा है, इसी कारण ग्रेविड यूट्रस लिखा जाता है। नॉर्मल मायोमेट्रियम इकोटेक्चर मतलब यूट्रस है, यूट्रस का जो दीवार यूट्रस हुआ, यूट्रस का जो दीवार हुआ ये वाला, इसको मायोमेट्रियम बोलते हैं। तो ये मायोमेट्रियम नॉर्मल है, इकोटेक्चर इसका नॉर्मल है। इंडोमेट्रियम, ये बीच वाले भाग को इंडोमेट्रियम बोलते हैं। Endometrium cavity contain single G sac embryo with cardiac activity is seen in it. इसका मतलब हुआ कि इंडोमेट्रियम में एक बेबी पल रहा है जो जिसमें कार्डिक एक्टिविटी मतलब बच्चे का धड़कन दिख रहा है। अब जानते हैं फीटल प्रोफाइल। फीटल प्रोफाइल में C R L, C R L क्या होता है? CRL का मतलब होता है Crown Rump Length. इसका मतलब होता है कि ये ये यूट्रस है, यूट्रस के में बच्चा जो दिख रहा है, ऐसा बच्चा दिख रहा है छोटा सा, जो नाइन वीक में बिल्कुल एक थंब की इतना ही आकार का होता है। तो Crown Rump Length मतलब यहाँ ये रम्प हुआ मतलब बच्चे का हेड से लेकर बच्चे का ये रीढ़ के हड्डी तक का ये लेंथ नापा जाता है। इसके हिसाब से 2.2 सेंटीमीटर आया, इसका ये 2.24 सेंटीमीटर है। इसको नापने पे ये मशीन कैलकुलेट करके देता है जो नाइन वीक जीरो डे का हुआ है, यानी कि लगभग दो महीने का बच्चा हो चुका है। E D D, E D D का मतलब होता है एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी, मतलब ये नापने के बाद ऑटोमेटिक मशीन EDD calculate करके दे देता है जो चार तारीख छठा महीना 2025 का ये बच्चा होगा। ज़रूरी नहीं है कि इसी दिन होगा, इसे प्लस माइनस टू वीक मतलब प्लस माइनस टू वीक का मतलब होता है कि चार तारीख से ये चौदह दिन बाद भी हो सकता है या दस दिन पहले या चौदह दिन पहले भी हो सकता है, कोई ज़रूरी नहीं है। F H R, F H R मतलब होता है कि फीटल हार्ट रेट, फीटल का हार्ट रेट कितना है, नाइन वीक में कितना है, इसमें one fifty nine beat per metre per minute है, यानी कि ये नॉर्मल है। इसका नॉर्मल हार्ट रेट वन ट्वेंटी से वन एट्टी बीट पर मिनट होता है ये नाइन वीक में। जैसे जैसे बच्चा बढ़ता है वैसे वैसे हार्ट बीट कमता जाता है, तो अभी बच्चा का हार्ट बीट नॉर्मल है।
ये ओवरी हुआ normal in size and echotexture, left ovary normal, ये ओवरी का है, नॉर्मल है। अब कंक्लूजन समझते हैं, ये क्या लिखा हुआ है, single viable embryo of about nine week zero day maturity. इसका इसका मतलब हुआ कि यूट्रस के अंदर एक जीवित एम्ब्रायो मतलब बच्चा है जो बिल्कुल स्वस्थ है, कोई दिक्कत नहीं है, वो अभी नाइन वीक जीरो डे का हुआ है। यानी कि इस रिपोर्ट से ये पता चल रहा है कि बच्चा का कंडीशन ठीक है, बच्चा स्वस्थ है, उसका कोई दिक्कत नहीं है। तो अब आइए कुछ जान लेते हैं नाइन वीक्स में आपको क्या चीज़ करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। नाइन वीक में आपको भारी काम या स्ट्रेच नहीं लेना चाहिए, या मतलब कि आपको कोई भारी सामान नहीं उठाना चाहिए। आप यदि भारी सामान उठाते हैं तो आपको मिसकैरेज या ब्लीडिंग होने का खतरा बढ़ा रहता है। और दूसरा, आपको फॉलिक एसिड का ये टैबलेट होता है वो लेते रहना चाहिए। और तीसरा हुआ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएँ, पानी कम नहीं पीना चाहिए, जितना हो सके उतना पानी पीजिए और उतना पौष्टिक आहार लीजिए जो लिक्विड ज़्यादा हो उसमें। और किस ला, सबसे लास्ट बात ध्यान रखें कि यदि कभी भी आपको ब्लीडिंग हो या ज़्यादा पेन होने लगे तो अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलें। ये अल्ट्रासाउंड ऐसी है तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल नॉर्मल है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। ऐसे ही वीडियो, ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो वीडियो से आप कुछ सीखे हैं तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें और कमेंट में यदि कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं।